Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हमारा टॉपिक है who wants to talk to you and why, what do they want. So कौन आपसे बात करना चाहता है, कौन आपसे कनेक्ट करना चाहता है इस प्रेजेंट टाइम में, कौन इंसान है ये और क्या चाहते हैं, क्यों कनेक्ट करना चाहते हैं, ये हम जानेंगे। सो, ये बिल्कुल Timeless Reading है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत में मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आपने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much. आप सब लोगों ने मुझे जितना प्यार दिया है और सपोर्ट किया है, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all so much. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा। सो let's see कौन है ये इंसान जो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। बॉटम पर नाइन ऑफ वॉन्ड्स है। कौन है ये इंसान जो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, जो आपसे बात करना चाहते हैं? ओके, कोई ऐसे इंसान जो आपके साथ बहुत अनफेयर थे, जिन्होंने आपके साथ बहुत नाइंसाफ़ी की। ये भी हो सकता है कि ये इंसान एडवोकेट हैं या स्टडी कर रहे हैं लॉ, कुछ ऐसी चीज़। Let's see who is this person. Seven of pentacles. ये वो इंसान है जिन्होंने एक टाइम पर आपके साथ इस कनेक्शन पर बहुत इन्वेस्ट किया। ये इंसान आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ये वो इंसान भी हो सकते हैं जिन्होंने एक पॉइंट पर आपको बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट किया था। ये वो इंसान भी हो सकते हैं जिनके साथ आप स्टडी करते हैं या जिनके साथ आपकी वर्क प्लेस सेम है। <coughs> एक्सक्यूज़ मी। ये वो इंसान भी हो सकते हैं जिन्होंने आपसे झूठ बोला था। ये देखिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स फिर से आ गया है। बॉटम पर हमारे पास फोर ऑफ कप्स आ गया है और उसके भी नीचे हमारे पास फाइव ऑफ कप्स है एंड टेन ऑफ सोर्ड्स है। सो, बहुत क्लियर हमारे पास मैसेज आ गया है कि ये वो इंसान है जिनसे आपका ब्रेकअप हुआ है या सेपरेशन हुई है। ये वो इंसान हैं जो आपसे बात करना चाहते हैं। आप में से कुछ लोगों के ये एक्स हो सकते हैं जो आपसे दोबारा से बात करना चाहते हैं। आप में से कुछ लोग मे बी चाहते हैं कि वो वापस आएँ, कुछ लोग शायद ना चाहते हों कि वो वापस आएँ, बट बड़ा ही क्लियर मैसेज है कि ये वो इंसान है जिन्होंने आपको बड़ा हर्ट किया है पास्ट में, आपके साथ बहुत अनफेयर रहे हैं। एक पॉइंट पर उन्होंने इन्वेस्ट भी किया इस कनेक्शन पर, बहुत से झूठ थे, बहुत सा झूठ बोला आपसे, बहुत सी बातें इन्होंने छुपाई आपसे और आपके साथ माइंड गेम्स खेली, में भी आपको बहुत रिजेक्टेड फील करवाया। ये वो इंसान है जो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। क्यों कनेक्ट करना चाहते हैं? क्योंकि उन्हें पछतावा है, उन्हें अपने किए पर शर्मिंदगी है, पछतावा है कि मुझे ये सब नहीं करना चाहिए था। उनको फील हो रहा है, उन्हें बड़ी तकलीफ़ हो रही है, उनको रात में नींद नहीं आ रही है। And I do feel with the hanged man कि उनको रियलाइजेशन हुई है और Um, आप यूँ कह लीजिए कि उनकी अवेकनिंग हुई है, उन्होंने ये रियलाइज़ किया है कि जो कुछ भी वो कर रहे थे वो सही नहीं था, तो वो एक बिल्कुल ही डिफरेंट लाइट में इस कनेक्शन को देख रहे हैं। इस कनेक्शन के बारे में उनकी अवेकनिंग हुई है basically, that's what I am hearing. और ये इंसान बहुत ज़्यादा एंक्शस हैं, नर्वस हैं, डिप्रेस्ड भी हैं। उनके लिए एक स्ट्रगल भी है आपसे कनेक्ट करना, क्योंकि उनके लिए मुश्किल भी है, क्योंकि हो सकता है कि बहुत ईगो और प्राइड में आकर उन्होंने आपसे अलहदगी ली थी या ब्रेकअप किया था। आपके हस्बैंड वाइफ भी हो सकती हैं, but this is someone from your past जो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। और ये वो इंसान है जिन्होंने आपको बहुत तकलीफ़ दी, बहुत तकलीफ़ हुई थी आपको। एंड मे बी आप में से कुछ लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं कि कब वो आपको परस्यू करेंगे, कब वो इंसान मैनिफेस्ट होंगे आपकी ज़िंदगी में। तो this is your sign, this is a huge sign. अगर ये रीडिंग आपके सामने आ गई, आप इसको सुनना शुरू हो गए, this is a huge sign कि ये इंसान वापस आएंगे और अपनी गलतियाँ मानेंगे आपके सामने आकर। So I really feel like ये इंसान आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं because उनको बहुत ही ज़्यादा आप कह लें कि तकलीफ़ हो रही है। बार बार आपका चेहरा, आपकी बातें उनके सामने आती हैं, स्पेशली नाइट टाइम में जब वो सोने लगते हैं तो बहुत ज़्यादा बार बार उनको सारी कन्वर्सेशंस, आपकी बातें। अगर आप बहुत ज़्यादा रोया करते थे, अगर आपने बहुत उन्हें बैक किया था कि प्लीज़ मेरे साथ ये ऐसे ना करो, मेरे साथ ये बिहेव ना करो, अगर आपने कुछ ऐसा किया था, उनको बार बार आपका चेहरा जो है वो दिखाई देता है, उन्हें हॉन्ट करता है बेसिकली। उन्हें बड़ा डर है कि उन्हें इसकी सज़ा मिलेगी, उन्हें कारमा मिलेगा आपको इस तरह से हर्ट करने का। इसलिए भी ये इंसान वापस आके आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। और ये वो इंसान है जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा रिजेक्टेड फील करवाया। आपने इनको एक पॉइंट पर मे बी बहुत चेज़ किया, ये वो इंसान हो सकते हैं। um, बहुत ज़्यादा इन्होंने यानी आपको टाइम ना देना, आपको गोस्ट करना, आउट ऑफ नो वेयर अपना मूड ऑफ कर लेना, आप कंफ्यूजन में चले जाते थे कि इनको क्या हो गया अचानक से, अभी तो ठीक थे कुछ टाइम पहले। तो इस तरह की चीज़ें इनकी मुझे बिहेवियर में नज़र आ रही हैं। इस तरह की चीज़ें इन्होंने पास्ट में आपके साथ की हैं और अब ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं। करना तो चाहते हैं बट बड़ा ही स्ट्रगल है उनके लिए कि वो आपकी तरफ कैसे आएँ, कैसे आपको परस्यू करें, क्या वर्ड्स हों जो वो आपसे कहें, इस तरह की चीज़ें। सो let's see मोर कि ये इंसान क्यों आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं और क्या इनकी फीलिंग्स हैं आपके लिए। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा, वो क्यों कनेक्ट करना चाहते हैं मेरे व्यूअर्स से। कि एक कार्ड हमें नज़र आ चुका है and this is temperance. So this is balance, this is also patience, कि आपने बहुत इंतज़ार किया है और आपने बहुत सब्र किया है। कुछ लोगों के लिए तो लाइक ये मैसेज है कि आपके सब्र का फल आपको मिलने वाला है, but I am hearing balance. क्यों कनेक्ट करना चाहते हैं? Okay, four of wands, सो मे बी आपसे दोस्ती फिर से करना चाहते हैं, मे बी आपसे शादी करना चाहते हैं, लिटरली लाइक, क्योंकि फोर ऑफ वॉन्ड्स आ गया है। क्यों कनेक्ट करना चाहते हैं? ओके, कार्ड एक नीचे गिर गया है, let me, okay we have the tower. Okay, ये इंसान किसी अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ के साथ आना चाहते हैं, कोई अनएक्सपेक्टेड कोई ख़बर, ऑफ़र लेकर ये इंसान आना चाहते हैं। सो, मुझे कुछ लोगों के लिए ये फील हो रहा है कि ये इंसान आपसे शादी के लिए रेडी हैं। अब कुछ लोगों के लिए ये मैसेज आ रहा है, अगर तो आपकी शादी नहीं हुई थी इनसे। और रिकन्सिलिएशन है, जो मैरिड कपल्स देख रहे हैं उनके लिए मुझे रिकन्सिलिएशन नज़र आ रहा है कि इनको बहुत पछतावा हो रहा है और ये रिकनसाइल करना चाहते हैं आपके साथ, इसलिए ये इंसान वापस आ रहे हैं। Let's see more, why why do they want to come back? क्यों आना चाहते हैं आपसे, क्यों कनेक्ट करना चाहते हैं ये इंसान, क्यों आना चाहते हैं ये इंसान, क्यों आना चाहते हैं spirit? Okay, we have six of wands. So again this is success, this is victory. एक बहुत लंबी बैटल के बाद विक्टोरियस होना, दिस मीन्स, क्योंकि इससे पहले फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, राइट? एक बैटल, चाहे वो अपने आप के साथ हो चाहे वो और लोगों के साथ हो, बट एक बहुत ज़्यादा लंबी बैटल के बाद, फाइट के बाद ये इंसान आ रहे हैं। और ये देखिए the lovers. So I feel कि ये कोई ऐसे इंसान भी हो सकते हैं जिन्होंने आपको छोड़कर एक्स वाई ज़ी किसी भी और चीज़ को प्रायोरिटाइज़ किया, फ्रेंड्स को, अपने हॉबीज़ को, अपने फैमिली को, आ, आपको बहुत ही हमेशा लेफ़्ट आउट फील करवाया और हमेशा ऐसा फील हुआ कि उन्होंने आपको चूज़ नहीं किया है। बेसिकली इस कनेक्शन में होते हुए आपको ऐसा लगा हमेशा कि आपको चूज़ नहीं किया गया और लेफ़्ट आउट फील हुआ with this four of cups again. So ये वही इंसान है जो वापस आना चाहते हैं और आपको चूज़ करना चाहते हैं, जो इस कनेक्शन को ऑफिशियल करना चाहते हैं, जो आपके साथ एक रियल कनेक्शन में बंधना चाहते हैं। और बड़े ही अनएक्सपेक्टेड मोमेंट पर ये इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे सडनली और आपसे ही कहेंगे कि मैं रेडी हूँ तुमसे शादी करने के लिए, इस कनेक्शन को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए। I am sorry मैं नहीं पहले ये चीज़ें तुम्हारे लिए कर पाया या कर पाई, राइट? इस तरह का मुझे लग रहा है कि कुछ होगा बड़ा ही अनएक्सपेक्टेड। सो यहाँ पर मुझे Libra, Aquarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Sagittarius, Aries, Gemini, ये स्टार साइंस मुझे स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रांगली नज़र आ रहे हैं। इसमें से कोई आपका या आपके पर्सन का हो सकता है। सो I really feel कि ये इंसान आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, इवन आपसे शादी करना चाहते हैं, लिटरली लाइक ये भी हो सकता है कि किसी के शादी में या बर्थडे पार्टी पर आप लोगों की मुलाकात हो जाए और वहाँ पर बड़े अनएक्सपेक्टेड बड़ा अनएक्सपेक्टेडली इंसान आपको अप्रोच करें, आपसे बात करें और फिर वहाँ से आप लोगों आ, की बातचीत शुरू हो जाए, चीज़ें फिर से ठीक हो जाएं आप दोनों के दरमियान। सो ये हो सकता है। बाकी it's totally up to you कि आप इनको वापस अपनी ज़िंदगी में लेना चाहते हैं या नहीं, क्योंकि I do feel के कुछ लोग ऐसे भी देख रहे हैं जो इनको शायद अपनी ज़िंदगी में वापस ना लेना चाहें। मे बी आप मूव ऑन कर गए हों ज़िंदगी में और वैसे ही आपने सोचा हो कि चलो देखते हैं कि ये रीडिंग किस इंसान के बारे में है। सो आई do feel कि इंसान आपको चूज़ कर, ओ my God, मैंने फाइव ऑफ वॉन्ड्स की बात की थी अभी। एक बहुत लंबी बैटल के बाद, एक बहुत लंबी लड़ाई लड़ने के बाद ये इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं और विक्ट्री चाहते हैं आपके साथ। मे बी बहुत सारे लोगों के अगेंस्ट जाकर वो आपको चूज़ करना चाहते हैं। अब पहले उन्होंने नहीं किया। मे बी कुछ लोगों के दरमियान फैमिली इशू हो गया था, उन्होंने फैमिली को प्रायोरिटाइज़ किया, बट जैसे जैसे टाइम गुजरा उनको ये रियलाइजेशन हुई कि मेरी हैप्पीनेस इसमें नहीं थी, ये मैंने गलत किया है, मुझे स्टैंड लेना चाहिए था अपनी खुशियों के लिए, क्योंकि लाइफ मेरी है, मुझे चूज़ करना है कि मेरा कौन सा लाइफ पार्टनर होना चाहिए। सो मे बी उन्होंने अपनी फैमिली से बहुत ज़्यादा फाइट की है और अब वो आपको चूज़ करना चाहते हैं। सो यहाँ पर it's all about choices. I feel कि आपके पर्सन ने चॉइसेस, um, आपके पर्सन मे बी आप उनको अपना पर्सन ना मानते हो आप, राइट? सो ये जो भी इंसान है आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, um, इन्होंने चॉइसेस ठीक नहीं ली ज़िंदगी में। ओ my God, with judgement, ये मेजर रियलाइजेशन है, वेकअप कॉल है कि I have to do this, I have to go to this person, it's already too late, अभी ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है, मुझे अब एक्शन लेना होगा, मुझे उसकी तरफ जाना होगा, मुझे उससे बात करनी होगी। सो let's see कि ये इंसान आपसे कब कांटेक्ट करेंगे। सो ये भी हमें पता चल गया कि ये इंसान आपसे अभी भी आ, कुछ ना कुछ आपके लिए फ़ील करते हैं, मे बी आपसे प्यार करते हैं या कुछ ना कुछ फ़ील करते हैं आपके लिए, फीलिंग्स अभी भी हैं, एंड मे बी वो ये एडमिट खुल कर अपने आप से नहीं करे कि हाँ मुझे उससे मोहब्बत अभी भी है, बट येस वो ये ज़रूर सोच रहे हैं कि I will try कि ये इंसान मुझसे शादी कर ले या मुझसे रिकनसाइल कर ले दोबारा, इस तरह की चीज़ वो ज़रूर सोच रहे हैं। सो let's see कि ये इंसान आपसे कब कांटेक्ट करेंगे, कब कांटेक्ट करेंगे। Okay, we have death, major major transformation के बाद we have ten of swords again. ये ब्रेकअप सिचुएशन है, ये सेपरेशन है आपकी जिनके साथ, ये वो इंसान है। And then we have the world. Okay, आप एक एक बहुत लंबा साइकिल कंप्लीट करने के बाद ये इंसान आपसे कनेक्ट करने वाले हैं। काफ़ी कुछ लर्न करने के बाद, काफ़ी ज़्यादा पेन से निकलने के बाद ये इंसान आपसे कनेक्ट करेंगे। मे बी आपके पर्सन अब इस, आपके पर्सन, I don't know मैं बार बार क्यों कह रही हूँ। सो uh, ये जो भी इंसान हैं ये आई uh, फील कि उस साइकिल को एंड करने के करीब हैं, ये साइकिल ख़त्म होने के करीब है जो आप दोनों के दरमियान एक पेन का साइकिल, एक बहुत ही ज़्यादा एंडिंग, पेनफुल एंडिंग का साइकिल था।
Uh, मुझे लगता है कि ये साइकिल जो है ये कंप्लीट हो रहा है और अब एक नया साइकिल आपका उनके साथ शुरू होगा। So basically what I am hearing is एक महीने में ये इंसान हो सकता है कि आपसे कनेक्ट करेंगे, बिकॉज ऑलरेडी मुझे लग रहा है कि काफ़ी कुछ हो चुका है, काफ़ी टाइम बीत चुका है। और जिन लोगों का रिसेंटली ब्रेकअप हुआ है उनके लिए मुझे लग रहा है कि अभी आपको थोड़ा टाइम देना होगा ताकि ये इंसान इस ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर कर इस ट्रांजिशन के पीरियड में आएँ और ये पूरा एक साइकिल कंप्लीट करके आपकी तरफ आएँ, राइट। सो ये जो रियलाइजेशन का फ़ेज़ उन पर आएगा उसके बाद वो आपकी तरफ आएंगे। अगर रिसेंटली जिनका ब्रेकअप हुआ है ये उनके लिए है। बाकी आई जस्ट फील के this is someone from your past. कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, uh, कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा भी फील हो रहा है कि आज से तीन चार साल पहले या दो साल पहले जिनके साथ आपका ब्रेकअप हुआ वो अचानक से आपसे कनेक्ट करेंगे और आपको मैसेज करेंगे हे how are you, और उनकी आज तक भी शादी नहीं हुई है, वो आज भी सिंगल हैं। या अगर आपको छोड़कर उन्होंने किसी और से शादी कर ली थी या इंगेज्ड हो गए थे, वो वाला रिश्ता उन्होंने ख़त्म कर दिया है और वो अब आपके पास दोबारा आएंगे, देखेंगे कि आप उनके लिए अवेलेबल हैं या नहीं हैं। कोई ऐसा इंसान भी लग रहा है। सो ये इंसान पहले बहुत इनकन्सिस्टेंट थे, in and out, on and off, and I really feel कि ये इंसान उस वक्त आपको बिल्कुल सीरियसली नहीं ले रहे थे जब आपके साथ थे। बहुत ज़्यादा ईगो भी थी इनमें, बहुत ज़्यादा आप कह लें कि स्टबन थे ये इंसान, ज़िद्दी थे बहुत ज़्यादा। और फिर हमें फोर ऑफ कप्स से भी नज़र आ ही गया था कि इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा रिजेक्ट किया, आपको टाइम ना देना, आपको हर्ट करना, ये चीज़ें सारी ये कर चुके हैं पास्ट में। एंड आई रियली फील कि अब ये इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं। सो um, अब हम ये देखते हैं कि क्या ब्लॉकेजेस हैं, अभी तक ये इंसान क्यों नहीं आए आपकी तरफ, why, what's the reason. So उसके लिए हम ये वाला डेक यूज़ करेंगे, व्हाट लाइज बीनीथ। सो अभी तक ये इंसान आपकी तरफ क्यों नहीं आए हैं, क्या ब्लॉकेज रहा है। ओके, मुझे टॉक्सिक नज़र आ रहा है। सो मे बी उनकी जो फैमिली है वो बड़ी टॉक्सिक रही है, इन्वायरमेंट uh, और फैमिली का प्रेशर बहुत ज़्यादा उनके ऊपर रहा है, जिस वजह से वो अभी तक आपकी तरफ नहीं आए हैं। कुछ कार्ड्स नीचे गिर गए। ओके, सो लेट्स सी क्या ब्लॉकेज रहा है, क्यों अभी तक ये इंसान नहीं आए हैं। ओके, कुछ कार्ड्स फ्लिप हो गए हैं। Let's okay, I don't know ये कैसा मेस क्रिएट हो गया यहाँ पर। ओके, मे बी आप लोगों की सिचुएशन में बहुत ज़्यादा मेस क्रिएट हो गया and they just don't know कि वो इस मेस को क्लियर कैसे करें। Too much involvement of other people और लोगों की इन्वॉल्वमेंट, इधर से कोई बात कर रहा है, कोई उधर से बात कर रहा है, कोई ये मशवरा दे रहा है, कोई वो मशवरा दे रहा है, ये चीज़ें बहुत हो गई बीच में। पुलिस का कार्ड मेरी नज़र से गुजरा है, मे बी वो पुलिस में है। ओके, लेट्स सी क्या ब्लॉकेज है, अभी तक वो क्यों नहीं आए।
Okay, we have running away. So ये डिनाइल में थे इंसान, अभी तक वो कोशिश कर रहे थे कि वो रनर चेजर डायनामिक कुछ लोगों की, और जब आपने चेज़ करना छोड़ा तो फिर उनको रियलाइजेशन हुई। तो बेसिकली एक ब्लॉकेज अभी तक में भी ये था या पास्ट में ये था कि आप चेज़ कर रहे थे and they were running running running. When you stopped chasing they stopped running, right? So ये ब्लॉकेज रहा है कि मे बी आप चेज़ कर रहे थे, आपने छोड़ दिया इनको चेज़ करना, and now they want to come back. ये इंसान डिनाइल में थे पहले इस कनेक्शन को लेकर, और आपसे ब्रेकअप के बाद तक भी they tried running away from this connection, but finally उनको ये रियलाइज़ हुआ है कि जितना भी वो आपसे दूर भागने की, इस कनेक्शन से दूर भागने की कोशिश करते हैं, उतना वो मुड़कर पीछे आते हैं और आपकी याद आती है उन्हें। This is very interesting. Let's see more. क्या ब्लॉकेज है? We have kicked to the curb. So I do feel like उनके घर वालों ने उनको बड़ा टफ टाइम दिया इस सिचुएशन के ऊपर। ये बहुत कम लोगों के लिए होगा। Total drama action, I really really feel कि बहुत ज़्यादा फैमिली ड्रामा हो गया। Love story once upon a time. So it's been a long long time for some of you, two years, one year और थ्री मंथ्स, और बहुत ज़्यादा ड्रामा, बहुत ज़्यादा check yourself. I do feel कि आपने देखा कि इसमें आपका क्या रोल था, क्या पैटर्न था, आपने उसको चेंज किया। सो I really feel कि ये वो इंसान हैं जिनके साथ एक वक्त में आपका बड़ा प्यार था, आपकी एक लव स्टोरी थी जो अनफिनिश्ड रह गई, अनफिनिश्ड बिजनेस है यहाँ पर। With this kicked to the curb, I really feel कि उनके घर वालों ने उन्हें बहुत प्रेशराइज़ किया। कुछ के लिए, अगर फीमेल के लिए आप देख रहे हैं, मे बी उनको लिटरली लाइक कमरे में बंद कर दिया, मेल हैं तो मे बी उन्होंने बोला कि तुम घर से निकल जाओ अगर तुमने उसको सेलेक्ट करना है। Like literally I am hearing this. और बहुत ड्रामा, बहुत ड्रामा हुआ इस सिचुएशन में सारा। किसी को मे बी एक्टर बनने का शौक़ है या एक्ट्रेस, मे बी आपने कुछ चीज़ें की भी हैं स्क्रीन पर, ऑन स्क्रीन कुछ आपने किया है, आ, किसी एड में या किसी शॉर्ट फिल्म में आए हैं। बहुत कम लोगों के लिए ये मैसेज, because इसमें हमें एक इमेज नज़र आ रहा है, राइट? सो ये ब्लॉकेजेस हैं कि घर वालों का प्रेशर, चीज़ें बहुत ज़्यादा ड्रामाटाइज हो गई आपकी सिचुएशन में, बहुत ड्रामा हो गया, इतना मेस क्रिएट हो गया कि वो एक बहुत बड़ा ब्लॉकेज था कि अब इसे हम पार कैसे करेंगे। So you both had no choice but to detach, और जब डिटैच हुए तो फिर क्लैरिटी मिली और डस्ट जो है वो सेटल अब हो चुकी है। अगर ये ब्रेकअप, ये सारा ड्रामा अभी दो चार दिन पहले हुआ है तो अभी आप एक साइकिल होगा जिसे कंप्लीट करेंगे, अभी थोड़ा टाइम लगेगा, एक महीने का या थ्री वीक्स का या four, sorry eight weeks I am hearing, हो सकता है उसमें फिर चीज़ें सेटल हो जाएं। कुछ लोगों के लिए I do feel कि ये साइकिल कंप्लीट हो चुका है और ये इंसान अब आपकी तरफ आ रहे हैं, बहुत जल्द आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। So this person wants to be with you.
I really feel, और मुझे ऐसा भी फील हो रहा है क्योंकि मुझे हेटर का कार्ड देखा है अभी, सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई था जो बिल्कुल भी, ओ गॉड, बैड चॉइसेस, तो ये उनको रियलाइजेशन हो रही है कि उन्होंने पास्ट में बड़ी गलत चॉइसेस ली हैं। सो, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आ, कोई हेटर था, कोई जेलस था आप लोगों के कनेक्शन से, या फिर उनकी फैमिली, बहुत ज़्यादा हेट मिली आपको उनकी फैमिली की तरफ से, एंड you felt like मुझे इस कनेक्शन को छोड़ देना चाहिए because मुझे बहुत नफ़रत दे रहे हैं, मेरे साथ बहुत गलत आपके साथ कर रहे थे, राइट, सब लोग। सो, um, अब हम ये देखते हैं कि आपके लिए स्पिरिट की तरफ से क्या एडवाइस है इस सारी सिचुएशन को लेकर। सो I really hope कि अभी तक आपको आइडिया मिल गया है कि ये कौन इंसान है जो आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। सो स्पिरिट की क्या एडवाइस है आपके लिए, let's see. मेरे व्यूअर के लिए एडवाइस, स्पिरिट डिवाइन मैसेज दीजिएगा, क्या एडवाइस है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे साथ प्राइवेट रीडिंग लेना चाहते हैं या क्यू एंड ए सेशन लेना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा, आप व्हाट्सएप कीजिएगा, कॉल ना कीजिएगा, टेक्स्ट मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप पर, तो आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी और प्लस आपको मैं डिस्काउंट भी दूंगी। सो ज़रूर चेक कीजिएगा। I have helped a lot of people और वो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं। So we have together find joy in the simple pleasures of just being together. So I really feel कि जब आप लोग साथ थे तो उन्होंने आपको बहुत फॉर ग्रांटेड लिया और अब वो क्रेव कर रहे हैं कि बस वो अगर आपके साथ ही होंगे तो उन्हें बड़ी खुशी मिलेगी, because उनको ऐसा लगता है कि maybe this is a very difficult thing right now. तो I really feel with this together, coming together, I feel getting back together, I feel. So spirit का ये कहना है कि आप लोग वापस uh, होने वाले हैं एक साथ और uh, उस मोमेंट को एंजॉय कीजिएगा जब ये इंसान आपके पास होंगे, क्योंकि मुझे कुछ लोगों के लिए ये फील हो रहा है कि आप बहुत रोए हैं, आपने बहुत प्रे किया है, पूजा की है, दुआ की है कि ये इंसान काश एक दफ़ा बस मुझे मिल जाए तो मैं उसे कभी जाने ना दूँ। कुछ लोगों के लिए मुझे ये फील हो रहा है। सो जब आप एक साथ होंगे तो उस मोमेंट को चेरिश कीजिएगा, स्पिरिट का कहना है। What more spirit? We oh my God, wedding, taking your relationship to the next level one step at a time. मैंने आपको क्या बोला? मैंने आपको बोला कि ये इंसान शादी करना चाहते हैं इसलिए वापस आ रहे हैं। Oh my God, together and wedding, this is amazing, this is amazing. मैं आपको कब से ये बोल रही हूँ कि इंसान शादी के लिए आना चाहते हैं। Dressing up, wow.
So one more card spirit, क्या एडवाइस है? Okay, we have voids and we have destiny. The reunion with your twin flame is a destined event. Oh my God, this is powerful. So, कहीं ना कहीं आपको ऐसा फील होता है कि ये इंसान आपकी डेस्टिनी में है, कहीं कहीं उनको भी फील होता है कि दिस इज़ माई डेस्टिनी, ये लव स्टोरी ये ख़त्म नहीं हुई है लव स्टोरी, और ये इंसान वापस आ रहे हैं। Oh my God, this is, oh my God, connection, this is amazing. Destiny and then voids. इस पर लिखा है avoid rushing to fill voids with love, seek inner fulfilment first. So इस सारे टाइम में जब तक वो नहीं आ रहे हैं, कोशिश करें सेल्फ़ लव करें। वैसे तो आपको हमेशा करते रहना चाहिए सेल्फ़ लव, ये मैसेज है आपके लिए, बट आ, कोशिश करें कि किसी नेगेटिव पैटर्न में ख़ुद को ना डलने दें सिर्फ इसलिए कि आप एक खालीपन, एक वॉइड फील कर रहे हैं। कोशिश करें पॉजिटिव रहने की, अपने आप को फुलफ़िल करने की ख़ुद से। और ये इंसान तो आ रहे हैं definitely. So wedding, very very nice, I really like it. So friends, अब हम आपके येस नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं, साथ लेटर्स और नंबर्स होंगे। सो फ्रेंड्स, अगेन अगर आप मेरे साथ प्राइवेट रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो आपको मेरी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा व्हाट्सएप नंबर, उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल एक सेफ़ स्पेस है जहां पर आप खुलकर मेरे साथ अपना जो भी मसला है वो डिस्कस कर सकते हैं। आपकी सारी इन्फॉर्मेशन सेफ़ है, कोई आपको इस बारे में इनसिक्योर होने की ज़रूरत नहीं है। आप सारी इन्फॉर्मेशन मेरे साथ शेयर कर सकते हैं और एक कंफर्टेबल स्पेस है आपके लिए, और मैं आपको गाइडेंस भी दूंगी। इसके अलावा मेरा एक ही टिकटॉक पर रियल अकाउंट है which is real mystic world 1111, और उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, बहुत से लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, मुझे बता रहे हैं कि आपका फ़ेक अकाउंट है। वो फेक नहीं है, that's real mystic world 1111, और वो मैं ही हूँ। वहाँ पर डेली अपडेट्स आती हैं और वहाँ पर भी मेरा यही नंबर मैंने दिया हुआ है व्हाट्सएप का, जिस पर आप कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कनेक्ट कर रहे हैं। I have helped lot of people, I am very grateful. वो भी बड़े खुश हैं जिनके मैंने हेल्प की है। सो, अगर आप चाहें तो आप भी कर लीजिएगा मुझसे राब्ता। सो, अब हम शुरू करते हैं येस एंड नो से। We have 888 J H K P V N P G W H 4 4 4 5 5 U E X. Okay, ये तो X बन गया। P Three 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 seven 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 N Z eight N V K U F T E. So आपका आंसर यस आ गया है। A eleven eleven nine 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 H and G. So your answer is a yes. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये थी आपकी रीडिंग। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरी आप सब लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं हैं। आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.